Hello, welcome to Bhagavad Gita Gyan. आज हम Bhagvad Gita Ch17 के श्लोक 12 को कवर करेंगे। रोज़ की तरह पहले मैं संस्कृत में श्लोक को पढ़ूंगी, उसके इंग्लिश ट्रांसलेशन को देखेंगे और मीनिंग को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> अभिसन्धयातु फलं दम्भर्थम् आपि चैव यत् इज्यते भरता श्रेष्ठा तं यजनं विद्धि रजसम्। But the sacrifice performed for some material benefit or for the sake of pride, O chief of Bharatas, you should know to be in the mode of passion. मतलब जो भी सैक्रिफाइस हम करते हैं, पहले जैसे, अ, इलेवेंथ श्लोक में बोला गया था, जो सैक्रिफाइस हम, अ, भगवान, अ, के लिए करते हैं, अ, मान लो कुछ चीज़ हमने सैक्रिफाइस किया है एंड वो हमने कोई, अ, जैसे, अ, फास्टिंग कर लिया या, अ, खुद को फास्टिंग करने से खुद को कष्ट मिलता है, तो फास्टिंग कर लिया जिस, अ, उसको करने से मेरे, अ, पेट में दर्द हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, और वो मैंने अपने कोई मटेरियल डिज़ायर को फुलफिल करने के लिए किया है, that is not something that should be done. जो भी हम करेंगे सैक्रिफाइसेस वो भगवान को खुश करने के लिए करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे बोला गया but the sacrifice perform for some material benefit, जब हम मटेरियल बेनिफिट के लिए कोई सैक्रिफाइस करते हैं, अ, और for the sake of pride, खुद को ऊंचा लेके जाने के लिए करते हैं, खुद की कोई इच्छा को पूर्ण करने के लिए करते हैं, उसको मोड ऑफ पैशन में करा गया सैक्रिफाइस माना जाता है। वो भगवान के मोड में या गुडनेस के मोड में नहीं होता है। Let's see the explanation here. Sometimes sacrifices and rituals are performed for elevation to the heavenly kingdom or, uh, for some material benefits in the world. Such sacrifices or ritualistic performances are considered to be in the mode of passion. तो जो भी सैक्रिफाइसेस हम करते हैं, अ, जो, अ, खुद को ऊपर लेके जाने के लिए, खुद को मान लो, अ, और फेमस बनाने के लिए या खुद को और लाइफ के कोई मटेरियल डिज़ायर फुलफिल करने के लिए जब हम कोई भी चीज़ को करते हैं, वो चीज़ एक्चुअल में हमें, अ, बोला जाता है कि वो सैक्रिफाइस और जो रिचुअलिस्टिक परफॉर्म है वो मोड ऑफ पैशन में है। सो, यही तक है श्लोक नंबर 12। इसीलिए बोला जाता है जो भी हम सैक्रिफाइसेस करें, यज्ञ करें, अ, कोई भी चीज़ को छोड़े लाइफ में, वो भगवान को खुश करने के लिए करे, ना ही किसी मटेरियल डिज़ायर को पूरा करने के लिए करे। यही तक है श्लोक नंबर, अ, 12 ऑफ Bhagvad Gita Ch17। अगले दिन हम श्लोक 13 को कवर करेंगे। तब तक के लिए हरे कृष्ण, राधे राधे, जय श्री राम।